होई सलेशुवर मंदिर हमारे भारत देश में ऐसे कई मंदिर है जिनका संबंध या तो दूसरे युक से या फिर उनका इतिहास कई हजार साल पुरान है आज हम आपको ऐसे एक मंदिर के बारे में बताने जा रहे है जिसका निर्मान 12-23 अताबदी के बीच हुआ था यह मंदिर करनाटक से द्वार समुद्र में स्थित है द्वार समुद्र का वर्तमान नाम हले बिढ है जो करनाटक के हसन जिले में दक्कन के भटार पर एक बहुत ही खुप सूरत जगह है इस मंदिर का नाम होईसलेश्वर मंदिर है जो भगवान शिव को समर्वित है को सौब स्टोन से बनाया गया है जो समय के साथ कठोर हो जाते हैं इस मंदिर के अंदर बहुत कम रोशनी में भगवान शिव की एक शांदार मुर्ती विराजमान है शिव जी की मुर्ती के मुकुट पर मानो खोपडिया बनी है जो मातर एक इंच चोड़ी है इन छोटी छोट को इस तरह से खोकला किया गया है कि उससे गुजरने वाली रोशनी आखों के सुराख से होती हुई मुह में जाकर कानों से बाहर लोट आती है हजारों साल पहले हाथ से बनाए गये ये सुराख बहुत ही अद्भूत है होईसलेश्वरबंदिर एक उचे प्लैटफॉर्म पन बनी है और इस प्लैटफॉर्म पर बारा नकाशदार परते बनी हुई है सबसे कमाल की बात यह है कि इन परतों को जोडने के लिए चुने या सिमेट का इस्तमाल नहीं हुआ था बल्कि इंटरलॉकिंग के जरिये इसे जोडा गया था पत्थरों की इंटरलॉकिंग न सिर्फ राजा को पसंद आई बल्कि इसी इंटरलॉकिंग की वज़े से आज भी मंदिर मजबूती के साथ खड़ा हुआ है इसकी बाहरी दिवारों पर सेकड़ो खुब सूरत मुर्तिया बनी हुई है इस मंदिर की खास बात यह है कि हर मुर्ति को एक ही पत्थर से बनाए गया है इसके साथ ही मंदिर के अंदर पत्थर के स्तंब भी बने है पत्थर से बने ये स्तंब गोलाकार डिजाइन में है जिसे हाथ से बना पाना नामुनकिन ही लगता है विशेशग्यों की माने तो ये काम मशीन की बिना संबव ही नहीं है लेकिन यह बात सोचने वाली है कि उस समय में हमारे पुर्वजों ने पत्थरों को गुमाने के लिए किस मशीन को प्रयोग किया होगा हुईसलेशवर मंदिर वास्टुशिल्प का एक बेजोड नमुना है जो आज भी सभी के लिए आकर्शन का केंदर है हाला कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि मंदिर को बनाने में मशीनों का इस्तमाल किया गया था ऐसे में कई लोगों का ये भी मानना है कि इस मंदिर का निर्मान मनुश्य जाती ने किया ही नहीं है प्राची नवास्टुकला के अद्भुत रचना आप जरूर देखे